हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम जानेंगे आपकी जो running की अपडेट है, शाम के कितने कैंडिडेट्स जो running में निकल रहे हैं वो ऑफिशियली जानेंगे। और दोस्तों हम आपको बताएंगे कि आज जो गिरफ्तारियाँ हुई हैं वो कितनी हुई हैं, प्लस में हम आपको बताएंगे जो कि फ़िलहाल चल रहा है रेट वगैरह का और जो फैसला है रिजर्व रख लिया गया है, कल सुना जाएगा कि FIR होगी या नहीं होगी, पूरा आपको विद प्रूफ दिखाएंगे। ठीक है फ्रेंड, चलिए दोस्तों वीडियो को करते हैं शुरू। सबसे पहले दोस्तों हम आपको दिखा देते हैं ये आपकी जो running में ये है गोरखपुर का 26 बटालियन गोरखपुर का 23 मई का चौथा बैच है और ये 5 5:30 बजे स्टार्ट हुआ था। 100 कैंडिडेट्स का ग्रुप बना के दौड़ाया गया था, जिसमें से 97 कैंडिडेट्स पास हुए, मात्र 3 कैंडिडेट्स running में डिस्क्वालीफाइड हुए हैं। और आपका ये है बरेली का, ये भी 23 मई 8वां ग्रुप है, जिसमें 50 कैंडिडेट्स दौड़ाए थे, जिसमें 48 पास हुए थे, 2 कैंडिडेट्स थे जो कि डिस्क्वालीफाइड हुए थे। और ये है आपका ये भी बरेली का, जिसमें 7वां ग्रुप है, ये 50 कैंडिडेट दौड़ाए थे, जिसमें 47 कैंडिडेट्स पास हुए थे और 3 कैंडिडेट्स डिस्क्वालीफाइड हुए थे। ये 5 बजे 7वां ग्रुप दौड़ाया था, 23 मई का शाम का, आप देख सकते हो। ठीक है फ्रेंड्स, तो running की आपकी ये अपडेट चल रही है, कैंडिडेट्स बहुत ही कम ना के बराबर ही निकल रहे हैं। और हम final cutoff के लिए जो वीडियो हम आपके लिए अवश्य बनाएंगे, क्योंकि दोस्तों हमने पहले जो final cutoff के लिए वीडियो बनाई थी उसमें थोड़ा हमने ज़्यादा एज्यूम कर लिया था और भर्तियों की तरह कि भाई इसी प्रकार से निकलेंगे, लेकिन अब जो रिजल्ट है उसके विपरीत है, तो हमको अपनी final cutoff है वो उसमें परिवर्तन करना पड़ेगा। और मैं दोस्तों final cutoff ऐसी बनाऊँगा जिसमें आपका मेरे को जितने लगता है कि इतनी वैकेंसी पर धांधली हुई है, तो मैं उन वैकेंसी को काट कर, जैसे एक एग्जाम्पल के लिए जैसे 9,500 वैकेंसी, जैसे मेरा अनुमान है, जैसा सोर्स से मेरे को पता लगा है, जैसे 9,500 वैकेंसी यदि 500 पर धांधली होती है तो 9.5 में से 500 घटा के 9,000 वैकेंसी पर ही मैं कट ऑफ लगाऊंगा। तो इस प्रकार से मैं अपनी कट ऑफ लगाने वाला हूं, जो कि बहुत ही सटीक जाने वाली है। ठीक है फ्रेंड्स, और चलिए अब देखते हैं, ये है अमिताभ ठाकुर, पूर्व IPS हैं। जब ये करंट में वर्तमान में जब थे IPS तब तो भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ नहीं सके, अब रिटायर हो गए तो अब ये भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ने के लिए उन्होंने पूरा का पूरा अपना सिर पर उठा लिया लखनऊ। देखिए क्या कह रहे हैं श्रीमान महोदय, UPSI भर्ती परीक्षा 2020-21 की तमाम गड़बड़ियों के संबंध में FIR दर्ज करने हेतु प्रस्तुत प्रार्थना पत्र पर पोषणीयता पर सुनवाई करने के बाद आज CJM Lucknow, chief justice Lucknow ने कल 24 मई 2022 के लिए अपना फैसला सुरक्षित रख लिया है। तो दोस्तों हमारे जो बहुत से साथी नहीं जुड़ेंगे तो उनको ये नहीं पता कि फैसला सुरक्षित का मतलब क्या होता है। इसका मतलब ये होता है कि जो कोर्ट है उसने अपना फैसला है जो वो सोच लिया है, लेकिन उसे सुनाएगा अगले दिन या जब भी वो डेट रखता है तो उसके लिए फैसला सुना देगा कि भाई इस पर FIR करें या नहीं करें। तो वो संज्ञान के लिए थोड़ा जज वगैरह मीटिंग करते हैं और बहुत ही उसका अध्ययन करते हैं, अध्ययन करके आते हैं, उसके बावजूद ही फैसला सुनाया जाता है। फैसला सुरक्षित का मतलब है कि अब इस पर कोई तारीख नहीं पड़ेगी, ओनली फैसला ही सुनाया जाएगा कल की FIR होगी या नहीं होगी। अब चारों लंग से पता नहीं रिट के लिए यहाँ से फिर आंदोलन, पता नहीं इस भर्ती का ये क्या होने देंगे। और दोस्तों मैं आपको बता दूं, ये हमारे बहुत साथी ऐसे हैं जो मेरे से पर्सनली बोलते हैं, पर्सनली मेरे जो जानने वाले हैं मेरे से बोलते हैं भाई साहब कि भाई अब री एग्ज़ाम हो जाए तो ठीक है, अब तुम लोग पढ़े लिखे हो, माइंडेड है, यदि आपने 15 लाख नहीं दिए हैं, शक और करते हैं बाकायदा ऊपर से, मैं भाई शक वक कर ले करो कोई बात ना। तो उसमें पता क्या कहते हैं वो, ये कहते हैं भाई आप लोग तो दोबारा भी पास हो जाओगे, आप लोग री एग्ज़ाम से क्यों घबरा रहे हो। तो भाई एक बात बताओ, जो हमारे विवेक सर हैं एग्जाम्पल वाले, ये UPSI के टॉपर रहे हैं, इनकी 5 रैंक आई थी यूपी के अंदर, आप सभी को पता है 5 रैंक आए थे। और उस आपने वो एग्ज़ाम देखा होगा, उसकी कंपेयर में ये एग्ज़ाम कुछ भी नहीं था, आप समझ सकते हो इसकी बात। लेकिन दोस्तों अब इस भर्ती में जो विवेक सर ने भी एग्ज़ाम दिया था, उन्होंने जो अपना उनके 110 मार्क्स थे, OBC से नहीं, उन्होंने SC से अपना फॉर्म डाला था, तभी उनका है जो वो सिलेक्शन हो पाया है। तो इस प्रकार से उनका भी सिलेक्शन, एक टॉपर बंदे का भी सिलेक्शन नहीं हो सका। क्यों नहीं हो सका? हम ये उनकी जो बुद्धिमत्ता है उस पर शक नहीं कर रहे, हम शक कर रहे हैं हम उस उनके टाइम पर कि वो टाइम उनका अलग था, उन्होंने इतनी एनर्जी के साथ मेहनत की थी उस समय, लेकिन अब उतना वो नहीं दे पाए। उसी प्रकार से हमने उस समय इतनी मेहनत की थी, लेकिन अब हम नहीं दे पाएंगे। बार बार मेडिकल लगा लगा के हमको भी लीव नहीं मिल सकती है। बहुत से ऐसे कैंडिडेट्स थे जिन्होंने अपनी ड्यूटियाँ दी, कोई कांस्टेबल हैं तो कहीं अपने किसी कंपनी में वर्क करते हैं, तो सभी ने टाइम निकाल निकाल कर है जो अपना UPSI focus किया था, अब दोबारा हो पाना संभव नहीं है, ये रीज़न होता है। और दोस्तों दूसरी हम आप बता दें, री एग्ज़ाम अगर कैंसिल भी करा देते हैं तो 3-4 साल बाद फिर ये भर्ती फिर अगली पंचवर्षीय योजना में होगी, फिर ये भर्ती नहीं होने वाली है, पता नहीं क्या होगा यार। ये है हमारा रीज़न, हमको दिक्कत ये है। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये है महोदय, देखते हैं भाई कल क्या फैसला आता है। और ये हैं विवेक कुमार, हमारे एग्जामपुर के फाउंडर हैं। UPSI 2021 scam, high court writ update, ये भी महोदय रिट डालने के चक्कर में पड़े हुए हैं। और दोस्तों रिट पड़ेगी तो भर्ती तो लटकेगी, सीधी बात है। उसमें हम जो सेलेक्टेड कैंडिडेट्स हैं कुछ भी नहीं कर पा रहे हैं, बस कुछ नहीं, बस अपसेट रहते हैं यार, क्या हो गया, रनिंग भी हो गई, डीवी भी हो लिया, सब कुछ हो गया, अब समझ में नहीं आ रहा अब आगे क्या होगा। अब जो आगे होगा वो हमारे हाथ में है नहीं बिल्कुल। इसमें क्या है, पेपर वर्क चल रहा है लखनऊ और प्रयागराज से। अच्छा, लखनऊ और प्रयागराज से पेपर वर्क चल रहा है, चलो भाई अच्छी बात है। शिक्षकों का समूह भी बन रहा है, बात केवल पैसे की नहीं, बात पैरवी की भी है। कोर्ट के मामलों में पैरवी बहुत महत्वपूर्ण है, इसलिए सभी टीचर अगर एक साथ होंगे तो कोई ना कोई तारीख पर जाएगा ही। बहुत बढ़िया, कोई ना कोई टीचर तारीख पर जाएगा ही और कैंडिडेट्स उसमें लटकते रहेंगे। इनको पता है एक तारीख पड़नी है नहीं, कोर्ट का सिस्टम है भाई, एक तारीख पड़ गई फिर 2-2 3-3 महीने बाद तारीख है, चलो 2-3 महीने बाद तारीख पड़ी और उस दिन ये बोल दिया चलो अगली तारीख मिल गई, ऐसा होता रहता है भाई साहब, ये चल रहा है। और मैं आपको बता देता हूँ वास्तविकता, ये ओनली कांस्टेबल की जो 26,382 वैकेंसी आने वाली हैं, उन्हीं के कोर्स को बेचने के लिए पृष्ठभूमि तैयार कर रहे हैं। सीधी बात यह है, उन्हीं कोर्सों को बेचने के लिए पृष्ठभूमि तैयार की जा रही है।
जो भी टीचर हैं, जो भी यूपी पुलिस के शिक्षक हैं, सभी की सभी इसीलिए अपनी पब्लिसिटी बढ़ाने के चक्कर में आ रहे हैं दोस्तों। और मैं आपको बता भी देता हूँ, भर्ती बोर्ड हमारा इतना वो नहीं है। भर्ती बोर्ड अब क्या करेगा मैं नेक्स्ट स्टेप भी बता सकता हूँ। इसमें यह है, इनको एक कांस्टेबल का नोटिफिकेशन फेंक के देगा, उसके बाद लखनऊ हो कहीं भी हो सब कैंडिडेट्स अपनी तैयारी में लग जाएंगे, कोई यूपीएसआई वगैरह का फितूर उनके दिमाग से हट जाएगा। और दोस्तों ये बात लिख लेना, यूपी पुलिस कांस्टेबल का नोटिफिकेशन जल्द ही आने वाला है। उनको पता है IAS PCS अफसर है, उनका ध्यान जैसे ही भटकेगा, यूपीएसआई से इनसे ध्यान भटकेगा, तुरंत कांस्टेबल की तरफ चला जाएगा कि कहीं यार यूपीएसआई तो मिली नहीं, कि कांस्टेबल भी ना निकल जाए, इसी की वजह से। और उनका जो नोटिफिकेशन है वो आने वाला है। और दोस्तों मैं आपको बता दूं, जो यूपीएसआई की 851 वैकेंसी है वो तब तक नहीं आएंगी जब तक ये भर्ती पूरी नहीं हो जाएगी। क्यों, क्या नियम है? क्योंकि यूपी पुलिस की भर्ती में लगता है कैरी फॉरवर्ड का नियम। जब ये भर्ती पूरी हो जाएगी ना, फाइनल रिजल्ट आएगा, फिर उसके बाद मेडिकल में कुछ कैंडिडेट्स निकलेंगे, कुछ कुछ ही निकलेंगे, 1 2 10 20 15 जितने भी निकले। फिर उसके बाद दोस्तों कुछ ज्वाइन नहीं करेंगे और कुछ पर केस वगैरह होंगे, FIR वगैरह होगी, तो उनकी ज्वाइनिंग नहीं होगी। कुल मिलाकर 200-250 कैंडिडेट्स हर भर्ती में वो यूपीएसआई में नहीं, यूपी पुलिस की हर भर्ती में ऐसे वो रह जाते हैं। जब वो रह जाएंगे 200-250 बच्चे, तो यूपीएसआई यूपी पुलिस कांस्टेबल में वो वेटिंग लिस्ट तो लगती नहीं है, जो फिर उनकी वजह से जो वैकेंसी खाली जाती है उनको जो वैकेंसी बची है 851 इसमें ऐड करके और उनको जोड़ के वैकेंसी निकाल देंगे, और इसी को कैरी फॉरवर्ड का नियम कहते हैं, जिसे कोर्ट ने वैध माना है। इस पर भी बहस वगैरह चली थी, रिट वगैरह डाली थी, लेकिन कोर्ट ने भर्ती बोर्ड के इस नियम को सही माना, जो कि गलत था। अब सही माना तो अब ये सही है, आपको भी सही मानना पड़ेगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये है आपका। और चलिए देख लेते हैं आपको आज का अनुमान। कुल 9 5 लड़की और 4 लड़के हैं। और हमारी तरफ से और सूचना आई थी, क्योंकि विवेक सर का जो महानगर थाने हैं उसमें हैं कांस्टेबल्स जो हैं उनके पड़े हुए हैं, तो अपडेट उनको मिल जाती है। सीधी बात है भाई, हम इतने बड़े चैनल तो है नहीं कि आप बोलो कॉपी पेस्ट कर रहा है वो क्या कर रहा है, खुल के कर रहे हैं एकदम भाई। अगर हम वैसे हमको करना होता तो हम बता दें कि सूत्रों से पता लगा है कि इतने इतने हैं उसमें पकड़े गए हैं, बताते तो कुछ ना कुछ कोई यूट्यूबर बता देते कि भैया हमारे सूत्रों से पता लगा है। हमने सीधी बात है भैया, ये है आज का अनुमान कुल 5 लड़के और 4 लड़के हैं, विवेक सर के ट्वीट से हमने बताया और आपको स्क्रीनशॉट भी दिखाया। इसमें कुछ झूठ हमारे पास फरेब आपको कुछ नहीं मिलने वाला, जो है रियलिस्टिक मिलेगा। और हाँ, ये जो नोटिस आए हैं आपके भर्ती बोर्ड पर, इनको आप देख सकते हो, जो हैं बारिश की वजह से जो running इनकी कराई गई थी 23 मई को आयोजित की थी, उक्त परीक्षा के कारण रद्द कर दी गई, जो कि 27 मई को होगी। ये मेरठ में है दोस्तों, जो इसमें आज सॉरी मतलब कि आज रनिंग हो रही थी तो बारिश वगैरह आ गई थी सुबह, तो उनकी अब जो 27 मई को उसमें हो जाएगी मेरठ में, ठीक है। और दोस्तों ये थी आपकी 21 मई की रनिंग थी, जो कि हमने आपको बोला था उसका भी नोटिस आ जाएगा, नोटिस तो देना ही था उनको। प्रयागराज में थी उनकी कल है, उनकी 24 को, ठीक है। तो इसलिए भैया अपने 5 से 7 होगी, अपने समय से ही अपना जो है वो उसमें निकल जाना और अपनी रनिंग के लिए करना भैया। हमारी रनिंग तो हो गई है, टेंशन मत लो, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। मिलते हैं यार, वैसे ही दिमाग ख़राब रहता है इस भर्ती को लेकर, ऐसी भर्ती कभी हमने देखी नहीं, ठीक है दोस्तों। मिलते हैं नई वीडियो के साथ। उत्तर प्रदेश पुलिस आपकी सेवा में सदैव तत्पर। जय हिंद।